हाई, मैं हूँ डाक्टर सुरंजन सरकार, आज हम लोग अब इसे हैं कि अगर पपी को जब बहार से चोटा बच्चा जब लाता है जब ब्रीडर के यहां से ख़ीद के या एड़प्ट करके जब घर पे दाते हैं, तब अगर उसका पेट खराब हो जाता है तो क्या करेंगे? अकसर ऐसा तख्या गया है लोग पपी को खईने के गर पे लाते हैं, दो तीन देन गता है रीडर जो बोलते हैं वहीं खिलाते हैं या कुछ सीज बीमारी हो गया फिर दोग गवर जाते हैं पैसा खच कर जाते हैं लेकिन अंत में पपी की मित्ति हो जाती है तो इसका समाधान क्या है तो देखिए ऐसे होता क्यों है पहले आपको जानना पड़ेगा कि जो पपी जो लाते हैं जो ब्रीडर के हां से तो वो आते ही घर पर आते ही बीमार क्यों हो जाता है ऐसा क्यों नहीं होता है कि ब्रीडर के यहीं बीमार हो जाए वैसा तो होता नहीं है उसका एक ही वज़ा ह वाले लोग मिल जाते हैं मतलब एक परिवार मिल जाता है लेकिन क्योंकि वह बहुत पैमपर्ड हो जाता है या बहुत दुलारा हो जाता है तो वह उसका खाने की जो क्रिया है वह डिस्टर्ब हो जाता है सिर्फ खाना जो है quantity या जो बताया गया है वो देने से नहीं होता है किस वक्त देना है कैसे देना है उससे भी बहुत कुछ डिपेंड करता है तो यह सब सब डिस्टरब हो जाने के कारण उसका पेट कराब हो जाता है इसलिए मैं खमेशा करता हूँ और यहां भी करना चाहूंगा कि पपी लाने के बाद तीन दिन तक कोई दवाई ना दे क्योंकि तीन दिन तक वो अब आपके इन्वाइमेंट में घर के महाल में वो एडप्ट होगा उसके बाद ही कुछ दे जैसे आता है इसमें काफी तरका जो इसमें काफी तरका विटामीन साता है या पिर जो डिवर्म की दवा आती है यह ब्रीडर लोग दे के बेजते हैं यह बड़ा मिस्टेक होता है जैसे ही आप वो दवाईयां देंगे उसका पेट कराब होने गएगा देखिए विटामीन कितना भी अच्छ त इसमें से मुक्यत है एक मैं करना चाहूंगा कैल्सियम बिल्कुल भी नदे पहले तिन दिन तक कैल्सियम से गस्टाइटिस होता है और उसमें पेट कराब होने की समामना बहुत जादा होती है थोड़ा बच्चा आपके घर में स्टेपल हो जाए उसके बाद दें विटामी करी पहले तो बिल्कुल नहीं कि anarchiclet के कम सबस्कुर्ट के बहूं की दवा कम साथ दिनों के बाद अगर वह बनुस Juan MMA हो सकता है होने की समादना रहती है तो यह बात आपको समुझना पड़ेगा यह सभी समुझा आप दानिया बटेंगे तो आपका डॉग जो है एक स्वस्त डॉग के पपी जो है छोटा बच्चा जो आता है वह आप एक स्वस्त पपी या स्वस्त कुत्य में पढ़िनत होगा और बड़ा होके वह बहुत अच्छा आपका डॉग बनेगा तो आज तक के लिए इतना ही आगे और भी वीडियो लेके मैं आऊँगा धन्यवत